एक जितना कमजोर होगा दूसरे में उतनी ही ताकत होगी।
क्या कृति सेनन बनेंगी kick 2 का हिस्सा? क्या तीन सौ मास्क देखने के बाद साजिद ने चुना था डेविल का मास्क? क्या इस बार होगी मास्क की जरूरत? नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पंखुरी और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Bollygrad Studioz में। आप डेविल के पीछे, डेविल आपके पीछे, टू मच फन। ये डायलॉग तो हर छोटा बच्चा भी जानता है, पर अब छोटे बच्चे से लेकर बड़ों तक सबको इस डेविल से मिलने की इच्छा हो रही है और वही लुका छुपी का खेल देखना है। पर आप चिंता मत कीजिए, आपकी ये इच्छा जल्द ही पूरे होने वाली है, क्योंकि डेविल बने salman khan हम सब के लिए कुछ बढ़िया प्लान कर रहे हैं। कैसे? अरे भाई, kick 2 के जरिए। अब सलमान की जगह तो इस फिल्म में फिक्स है, उनके बिना तो ये फिल्म बन ही नहीं सकती, पर उनका साथ निभाने के लिए भी तो कोई चाहिए ना। वैसे पिछली फिल्म में हमें उनके साथ जैकलिन फर्नांडिस नजर आई थी एक साइकियाट्रिस्ट के रोल में, और उनका ये किरदार ऑडियंस ने काफी पसंद भी किया था। पर पता नहीं क्यों इस बार कृति सेनन का नाम फिल्म से जोड़ा जा रहा है। इसी के साथ साथ आईफा अवार्ड्स में स्टेज मस्ती के दौरान कृति और सलमान ने जुम्मे की रात गाने पर छोटा सा डांस किया था, जिसमें सलमान ने कृति का येलो कलर का गाउन का हिस्सा मुंह में पकड़कर अपना सिग्नेचर स्टेप किया था। इसके बाद फैंस जोरों शोरों से चिल्लाने लगे और बाद में इस वीडियो पर कमेंट करते हुए फैंस ने ये तमन्ना जाहिर की कि सलमान और कृति एक साथ काम करें। किसी के साथ मीडिया में कृति को kick 2 के बारे में पूछा गया तो कृति ने कहा, सलमान सर की फिल्में सस्पेंस और सरप्राइजेस से भरी हुई होती हैं, तो हमें भी थोड़ा इंतजार करना चाहिए। वाह भाई कृति, आप भी सस्पेंस भरी बातें करने लगी हैं, पर अगर कुछ बता देती तो आपके फैंस को खुशी ही होती, वो खुशी से झूम उठते। एक पॉसिबिलिटी ये भी है कि अगर कृति लीड रोल में नहीं नजर आई तो वो एक स्पेशल सॉन्ग का हिस्सा बन सकती हैं, जैसे कि पिछली फिल्म में नरगिस फाखरी नजर आई थी और कृति ने भी स्त्री फिल्म में आओ कभी हवेली पर गाने में जबरदस्त परफॉर्मेंस दिया था, तो इस बार सलमान के साथ कृति की जोड़ी कमाल कर सकती है। वैसे आप सोच रहे होंगे कि कहानी रिवील भी नहीं हुई है, फिर भी हम डेविल के नाम का इतना जिक्र क्यों कर रहे हैं? तो देखिए, कहानी में बदलाव तो हो सकता है, पर ज्यादातर पॉसिबिलिटी यही है कि सलमान के किरदार का नाम फिर से डेविल ही रखा जाए, क्योंकि डेविल तो सिर्फ नाम है, पर इसके पीछे की कहानी ये है कि डेविल यानी सलमान को आसपास होने वाले गलत, गद्दार, करप्ट लोगों से नफरत है और तभी उनके अंदर का डेविल जाग जाता है, जो बुरे के साथ बुरा करने में पीछे नहीं हटता। वैसे सलमान के डेविल लुक को काफी अच्छे से पेश किया गया था, खासकर उनका वो मास्क ऑडियंस को काफी पसंद आया था, अटेंशन की वजह रहा था।
उस मास्क के पीछे भी एक कहानी है। आपको पता है ये मास्क किसने डिजाइन किया था? उनका नाम है special prop designer Suresh Selvarajan. उन्होंने कहा कि मास्क बनाने से पहले उन्होंने तीन सौ मास्क बनाए थे और उनका डिजाइन साजिद को पसंद नहीं आया। फिर बड़ी ही मेहनत से उन्होंने एक मास्क बनाया। उसके लिए पहले उन्होंने पचास कलर्स और टेक्सचर्स ट्राई किए और साजिद का ग्रीन सिग्नल मिलने के बाद थ्री डी प्रिंट टेक्नोलॉजी की मदद से ये मास्क बनाया गया। पर सबसे अहम बात यह है कि इंडिया में थ्री डी प्रिंट टेक्नोलॉजी से बनाया गया ये पहला मास्क है। तो देखा आपने, एक मास्क बनाने के पीछे भी कितनी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। वैसे kick 2 में भी ऐसे ही मास्क की जरूरत पड़ सकती है, उसमें थोड़े से बदलाव भी किए जाएंगे। आखिरकार सीक्वल है भाई, और ये मास्क डेविल के किरदार को खास तो जरूर बनाएगा और इसकी फिल्म में जरूरत भी होगी। तो अब देखते हैं कि kick 2 में हमें और क्या-क्या बदलाव देखने को मिलते हैं। तब तक के लिए हमें इंतजार ही करना पड़ेगा। तो चलिए आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे साथ बने रहिए। सब्सक्राइब कीजिए Bollygrad Studioz को। आज की स्क्रिप्ट लिखी है तृप्ति ने।